Hello friend, welcome to my channel education tech. दोस्तों, यदि आपने अपना pan card अभी तक आधार से लिंक नहीं कराया है तो हो सकता है कि आपका pan card कुछ दिन बाद इनवैलिड हो जाए और बंद भी हो सकता है। हो सकता है कि आप पर कुछ जुर्माना भी लग सकता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने pan card को कैसे आधार से लिंक कर सकते हैं। तो ये तमाम जानकारियां इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं। दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त चंदन कुमार, आप देख रहे हैं एजुकेशन। दोस्तों, आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मैं ऐसे बेहतरीन वीडियो आपके लिए बनाता रहूं। तो चलिए इस वीडियो को ज़्यादा देर नहीं करते हैं और स्टार्ट करते हैं।
क्लिक करना है। ठीक है, जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे pan card डालना है और Aadhaar card डालना है। जैसे ही आप दोनों डालेंगे और डालने के बाद आपको व्यू link Aadhaar status आपको मिल जाएगा कि आपका Aadhaar card से पैन सॉरी pan card से आधार आपका लिंक हुआ है कि नहीं हुआ है। तो दोस्तों यहाँ से आप इसका स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों ये बहुत ही आसान है, आप भी घर बैठे pan card को Aadhaar card से लिंक कर सकते हैं। तो गाइज आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके हमारे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। गाइज मैं ऐसे ही बेहतरीन वीडियो और नॉलेजफुल वीडियो आपके लिए बनाता रहता हूं। गाइज आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मैं ऐसे ही बेहतरीन वीडियो आपके लिए बनाता रहूँ। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक ऐसे ही बेहतरीन टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।